Ajmer और पुष्कर के धार्मिक और ऐतिहासिक महत्व के चलते गैरकानूनी काम करने वाले असामाजिक तत्वों की नजरें हमेशा से ही Ajmer पर टिकी रहती हैं। दरगाह और पुष्कर होने के कारण देशी विदेशी पर्यटकों का Ajmer में लगने वाला जमावड़ा ऐसे लोगों के लिए वरदान साबित होता जा रहा है। ताजा मामला एक बार फिर देखने को मिला, जहाँ क्लॉक टावर थाना पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई अंजाम देते हुए लंबे समय से नशे का काला कारोबार करने वाली सलमा नाम की एक महिला तस्कर को गिरफ्तार किया। दरअसल पुलिस को शनिवार को मुखबिर से सूचना मिली थी कि पीर रोड शीशा खान इलाके में रहने वाली सलमा के पास काफी तादाद में नशीला पदार्थ मौजूद है, जिस पर पुलिस ने सलमा को गिरफ्तार कर उसके पास से 11 लाख रुपए कीमत की स्मैक बरामद कर ली। रविवार को उसे अदालत में पेश किया गया, जहाँ से न्यायिक अभिरक्षा में भेज दिया गया। हालाँकि Ajmer पुलिस के हाथ पहले भी नशे के कारोबारी लगे हैं, लेकिन हर बार लचर कानून व्यवस्था के चलते ये नशे के कारोबारी कुछ ही दिनों में पुलिस गिरफ्त से बाहर निकलकर फिर से इस काले कारोबार की दुनिया में लौट जाते हैं और दोबारा काले कारनामे अंजाम देकर पुलिस को चुनौती देते हैं। इसलिए जरूरत है एक सख्त कानून की, ताकि पुलिस गिरफ्त से इस तरह के आरोपी छूट ना
एक महिला है जो स्मैक का धंधा करती है और स्मैक बेच रही है। इस इतला पर मैं थानाधिकारी, मैं टीम, एएसआई दातार सिंह, विजय सिंह, मनोहर, महिला कांस्टेबल हेमलता के साथ वहाँ मौके पे पहुँचे मुताबिक इतला के। तो वहाँ ये महिला थी जो ग्राहकों की स्मैक बेच रही थी। इसको एनडीपीएस एक्ट में पकड़ा गया, गिरफ्तार किया गया और करीब 11 ग्राम स्मैक इससे बरामद की गई।
सके। वहीं रविवार को क्लॉक टावर थाना पुलिस को एक और कामयाबी हाथ लगी, जब गश्त के दौरान सेंट्रल स्लम स्कूल के पास से मध्य प्रदेश निवासी आजाद मंसूरी को संदिग्ध अवस्था में गिरफ्तार कर पूछताछ और जांच की गई तो उसके पास से 20 ग्राम स्मैक बरामद हुई, जिसका अंतर्राष्ट्रीय बाजार भाव 20 लाख रुपए आंका जा रहा है।
आज करीब तीन सवा तीन बजे की बात है। मुखबिर से सूचना मिली कि एक व्यक्ति है जो अपने यहाँ Ajmer में स्मैक सप्लाई करता है। उसके हुलिये के आधार पे जो अपनी गवर्नमेंट कॉलेज है, इसके एक नंबर गेट के पास में मैं और मेरी टीम, मेरा जाब्ता मेरा जाब्ता एएसआई विजय सिंह, जगमाल, कांस्टेबल मनोहर आदि के साथ हम वहाँ पहुँचे। ये व्यक्ति वहाँ खड़ा था, जिसकी तलाशी ली गई तो इसके पास में करीब 20 ग्राम स्मैक मिली, जिसने पूछताछ करने पर बताया कि ये वहाँ एमपी मंदसौर से लाता है और यहाँ जो ये शीशा खान एरिया वगैरह है, यहाँ ये सप्लाई देता है। ये
कितनी कीमत होगी और कल वाले मामले से कोई कनेक्शन है?
इस कीमत तो करीब 20 लाख के करीब है इसकी। और इस व्यक्ति का नाम आज़ाद मंसूरी, जो कैकडेल एमपी का मंदसौर के पास का रहने वाला है।
फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ एनडीपीएस एक्ट में मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। इस कार्रवाई में ASI Vijay Singh, head constable Dayanand, Manohar Singh, Jagmal Daima, Vijay Singh आदि शामिल थे।